रेक के बाल आपका स्वागत है राज कुमार नीटू ने की बहिंसंस्ता के उपाध्यक्ष बिने भगनाल विशेश रूप से उपसित रहे राजयस्तरिय इस बैटक में पर्देश बर से आय प्रतिनिधियों ने भाग लिया और अपने अपने बिचार सांचे किये बैटक में कबरड़ी एसोशेशन दोर्वरा बर्षबर में आयुज़त की जाने वाले प्रतियोगिताओं की रूप रेखा बनाई गयी और नीरने लिया गया कि ये प्रतियोगिताएं किन जिलों में आयुज़त की जाएंगी अधिक चानकारी देते हुए एसोशियेशन के परदेशा ध्यक्ष राजकुमार नीटू ने बताया कि इस वर्ष में राजस्तरिय प्रत्योगिता का सब जूनियर मंडी में है और जूनियर बर्ग की प्रत्योगिता सिर्मोर में आयोजित होगी वहीं सीनियर बर्ग की रजस्तरिय प्रत्योगिता बिलासपुर में आयोजित की जाएगी उन्होंने बताया कि इस वर एक महतरपूर नेड़ने बैटक में लिया गया कि इस वर कवर्डी को प्रमोट करने के लिए करिब साड़े 14,000 फीट की उन्चाई पर स्थित एशिया के स संस्ता का प्रयास है कि अजे ठाकुर जैसा दुरंदर, खिलाडी, नालागर में ही नहीं एशिया के सबसे उन्चे गाउं में भी पैदा हो बैठक में निर्ने लिया गया कि 2020 में 2021 की जो हमारी स्टेट चेंपिंशिप हैं उसका आयोजिन कहां होगा और कैसे होगा उसके लिए हमारे जो सब जूनियर वर्ग के जो स्टेट चेंपिंशिप होगी वो हमारे जिला मंडी में होगी और जूनियर वर्ग की जो हमारी प्रत्योगिता होगी वो सिर्मौर में जिला सिर्मौर में कवाई जाएगी और सीनियर वर्ग के जो हमारी प्रत्योगिता है महिला और पुरुषकी वो बिलास्पुर जीला में करवाई जाएगी और इसके साथ हमारे जो एक सुझाओ हमारे लाउस्पिती के जो अध्यक्ष है उनके माध्यम से यहाँ पे आया और सबने उसे पारित किया कि हिमाचल एशिया का सबसे हाई एल्चूट जो गाउं है स्पिती में परता है कौमिक गाउं वहाँ पे जो है एक ग्रामिस्टर का जो टूर्नमेट करवाया जाएगा उसके लिए हिमाचल प्रदेश कबड़ी संग का पूरा सयोग जो है लाउस भी तीकबड़ी संग को जो है पूरा हम सयोग करेंगे और ये हमारे लिए भी गरव की बात है और किनौर में भी इस तरह का एवजन करवाने का या भी ये सोच रहे हैं किनौर वाले तो हमारे लिए भी गरव की बात है